आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, आपका प्रश्न है, दिए गए परमाणु में दो इलेक्ट्रॉनों के लिए चारों क्वांटम संख्या के मान समान नहीं हो सकते, यह कहलाता है। पहले विकल्प में दिया है हुंड का नियम, दूसरे विकल्प में दिया है आफबाउ सिद्धांत, तीसरे विकल्प में दिया है अनिश्चितता का सिद्धांत, चौथे विकल्प में दिया है पाउली का अपवर्जन सिद्धांत। तो चलिए इस प्रश्न को हल करते हैं। तो दोस्तों, पाउली का जो अपवर्जन सिद्धांत था उसमें इन्होंने बताया कि किसी भी दिए गए परमाणु के लिए चारों क्वांटम संख्याओं के मान समान नहीं हो सकते। अगर दोस्तों तीन क्वांटम संख्याओं के मान समान हो भी जाते हैं तो चौथी क्वांटम संख्या, जिसे कहते हैं हम चक्रण क्वांटम संख्या, उसका मान किसी भी परमाणु के इलेक्ट्रॉन के लिए भिन्न भिन्न अवश्य होगा। तो इसे यहाँ मैं लिख दे रहा हूँ। तो पाउली के अपवर्जन सिद्धांत के अनुसार दिए गए परमाणु में दो इलेक् दिए गए परमाणु में दो इलेक्ट्रॉनों के लिए चारों क्वांटम संख्याओं के मान कभी भी समान नहीं हो सकते हैं। अब ऐसा क्यों कह रहे हैं? क्योंकि दोस्तों देखिए कि हमारा कोई परमाणु है, उसके किसी भी कक्षक में कक्षक में दो इलेक्ट्रॉन हैं, ठीक है, दो इलेक्ट्रॉन है तो एक इलेक्ट्रॉन तो दोस्तों क्लॉकवाइज जाएगा, दूसरा इलेक्ट्रॉन एंटी क्लॉकवाइज होगा उसी समय। अब ये वाला इलेक्ट्रॉन क्लॉकवाइज हो जाएगा तो ये वाला इलेक्ट्रॉन एंटी क्लॉकवाइज हो जाएगा उसी समय। तो जो चक्रण क्वांटम संख्या होती है, चक्रण क्वांटम क्वांटम संख्या, चक्रण क्वांटम संख्या जो होती है, ठीक है, इसको हम s से व्यक्त करते हैं। जब इलेक्ट्रॉन हमारा क्लॉकवाइज दिशा में जाएगा तब इसका मान प्लस एक बटे दो होगा, और ये जो इलेक्ट्रॉन है उसी समय ये एंटी क्लॉकवाइज दिशा में है, घूम रहा है, तो इसके लिए जो चक्रण क्वांटम संख्या है इसका मान माइनस का एक बटे दो होगा। तो यानी अगर तीन क्वांटम संख्याएं जो हैं, दिगंशी क्वांटम संख्या, मुख्य क्वांटम संख्या, चुंबकीय क्वांटम संख्या, उनके मान अगर आपस में बराबर हो भी जाते हैं तो हमारा जो चक्रण क्वांटम संख्या है इसका मान सदैव ही भिन्न भिन्न होगा, क्योंकि यहाँ पे आप देख रहे हैं कि इलेक्ट्रॉनों का चक्रण अलग अलग होगा। ठीक है, एक ही समय पर समान चक्रण नहीं हो सकता, ठीक, एक ही कक्षक के दो इलेक्ट्रॉनों का। तो ये हमारे प्रश्न का उत्तर है। इस प्रकार से दोस्तों पाउली ने के अपवर्जन सिद्धांत में ये बताया गया है। विकल्प देखते हैं कौन सा सही है। तो पहले विकल्प में दे रखा है हुंड का नियम, ये गलत है। दूसरे विकल्प में दे रखा है यहाँ आफबाउ सिद्धांत, ये भी गलत है। तीसरे विकल्प में दे रखा है अनिश्चितता का सिद्धांत, ये भी गलत विकल्प है। चौथे विकल्प में दे रखा है पाउली का अपवर्जन सिद्धांत, ये बिल्कुल सही विकल्प है। तो आशा करता हूँ आपको ये समझ में आया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।